हेलो हाय एवरीवन। तो दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं Home made pizza, जो कि आप अपने घर पे बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हो। और दोस्तों हम आपको बताएँगे इस घर पे पिज़्ज़ा बनाने के लिए आपको किन किन चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है। हमें पिज़्ज़ा बेस लेना है जो कि हम गुड मॉर्निंग का लिए हैं। आप चाहो तो मार्केट से परचेज कर सकते हो कोई भी पिज़्ज़ा बेस। यहाँ पर हम अमूल का चीज़ लिए हैं और यहाँ पे हम मशरूम लिए हैं। और आप चाहो तो इसमें पनीर डाल सकते हो, मशरूम या फिर और भी ज़्यादा वेजिटेबल वगैरह डाल सकते हो। जो यहाँ पे हम लिए हैं कैप्सिकम, टमाटर और ऑनियन लिए हैं। और उसके बाद हम इनको अच्छे से वॉश कर लेंगे और काट लेंगे। दोस्तों पिज़्ज़ा बनाने के लिए बहुत ही ज़्यादा तामझाम टाइम नहीं लगता है, बस आपको थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन चाहिए होता है। हम यहाँ पे पिज़्ज़ा बेस लिए हैं जो कि हमारा पिज़्ज़ा सॉस है। और यहाँ पे हमारे पास कुछ डोमिनोज के जैसे कि चिल्ली फ्लेक्स था और गनो था, ये है। और अगर आप गुड मॉर्निंग का पिज़्ज़ा लोगे ना तो ये सब आपको मिल जाता है, उसी में ही मिल जाता है। आपको मार्केट से चिल्ली फ्लेक्स और आ, क्या कहते हैं ऑर्गेनो ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो हम यहाँ पर अच्छे से काट लिए हैं और यहाँ पर हम थोड़ा सा इन सभी को डीप फ्राई कर लेंगे, क्योंकि अगर आप डीप फ्राई कर लोगे ना तो आसानी से पक जाता है और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। तो हम यहाँ पे पिज़्ज़ा बेस चारों में लगा लिए हैं, आप देख सकते हो। और उसके बाद फिर हम यहाँ पे मोजरेला चीज़ डाल देंगे, सारे पे मोजरेला चीज़ डाल देंगे। थोड़ा सा सब पे कद्दूकस कर लेंगे। मोजरेला चीज़ बहुत ही ज़रूरी होता है, इसी से हमारी जो पिज़्ज़ा की थिकनेस आती है इसी से आती है। और सबसे चीज़ ही सबसे मेन होता है पिज़्ज़ा में, जो कि सबको पसंद होता है, बड़े या फिर छोटे। तो यहाँ पर आप देख लीजिए हम चारों पे डाल दिए हैं। अब हम अपने अकॉर्डिंग डेकोरेट कर लेंगे, जो भी हमें वेजिटेबल डालना है इस तरीके से हम डाल देंगे। और फिर उसके बाद हम थोड़ा सा इस पे और मोजरेला अप्लाई करेंगे। तो हम थोड़ा सा और मोजरेला यहाँ पे कद्दूकस कर लिए हैं, आप देख सकते हैं। और अब ये हमारा रेडी हो गया है। और अब हम चाहे तो इसको आप नॉर्मल तावा पे पका सकते हो, चाहे तो आप इसको कढ़ाई में पका सकते हो, चाहे तो आप इसको माइक्रोवेव में पका सकते हो, चाहे तो आपके पास बड़ा वाला प्रेशर कुकर है उसमें आप रख सकते हो। लेकिन कढ़ाई तावा प्रेशर कुकर पे रखने के लिए नीचे आपको एक स्टैंड रखना है, ऐसे नहीं रखना है। तो अब हम यहाँ पे माइक्रोवेव में पकाएंगे और यहाँ पे हम बहुत ही अच्छे से मोज़रेला चीज़ सब पे डाल दिए हैं। ये देख लीजिए हमारा फाइनली हो गया है। अब हम इसको एल जी की हमारा माइक्रोवेव है, इसमें छः मिनट का हम यहाँ पे टाइमर लगा दिए थे और रख दिए थे। फाइनली ये मेरा पक के रेडी हो चुका है। अभी मेरे पास कटर नहीं है तो हम इसको ऐसे ही काट रहे हैं। और देख लीजिए आप कितना अच्छे से पक चुका है, क्योंकि हम पहले ही डीप फ्राई कर लिए थे मशरूम वगैरह। तो अब हम इस पर चिली फ्लेक्स और ऑर्गेनो को डाल देंगे और थोड़ा सा स्वाद आने के लिए बहुत ही, यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा यम्मी बना था। तो दोस्तों इस तरीके से आप भी अपने घर पे पिज़्ज़ा बना सकते हो। आपको मार्केट जाने की ज़रूरत नहीं है, तीन सौ चार सौ रुपये पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। देखिए हम लोग जो भी बनाते हैं बिल्कुल सफाई के साथ बनाते हैं, दुकानदार वाले कैसे।